हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ सुदरसिंपरकाश और आप देख रहे हैं यूटूब चैनल गुरूचकाचक दोस्तों इंडियन कोश्टगार्ड की वेकेंसी आ गई है मतलब इसका नोटिफिकेशन निकल चुका है इंडियन कोश्टगार्ड एक्जाम की तयारी करने वाले काफी एस्टुडेंट्स को इस नोटिफिकेशन का इंतजार था अब वो इंतजार खत्म हो चुका है दोस्तों इंडियन कोश्टगार्ड 2022 की ये सबसी बड़ी वेकेंसी है क्योंकि इस नोटिफिकेशन में 300 पोश्ट बताए गए है ये नोटिफिकेशन नाविक जनरल ड्यूटी, नाविक डोमेस्टिक ब्रांच और यांतरिक के लिए है जो इस्टुरेंट्स इस एक्जाम की तियारी कर रहे थे वो अपनी तियारी दुगुनी मेहनत के साथ शुरू कर दो क्योंकि ये काफी अच्छा मौका है आपके लिए दोस्तों इस वीडियो में इंडियन कोश्ट कार्ट की नोटिफिकेशन में क्या-क्या बताएगा है वो सभी इस वीडियो में डिस्कस करूंगा उससे पहले समझ लीजे मैं आपको इस वीडियो में क्या-क्या बताने वाला हूँ online form कब से कब तक apply होगा, exam कब से शुरू होगा, qualification क्या चाहिए, age limit क्या है, category wise vacancy कितनी है, application fee कितनी है, selection process क्या है, exam pattern क्या है तो दोस्तों Indian Coast Guard 2022 notification के अनुसार इस वीडियो में सारी बातें डिसकस करूँगा तो बने रही हमारे साथ और वीडियो को last तक देखिए लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्रेज कर लिजे, साथी बेल आइकन को प्रेज कर लिजे ताक कि नए वीडियो को नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल सके साथी टेलिग्राम और इस्टाग्राम पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले जानते हैं ओनलाइन फॉर्म कब से कब तक अपलाई होगा दोस्तों online form apply करने की बात करूँ तो इसका form 8 सितंबर से शुरू हो चुका है और इसका form apply करने का last date है 22 सितंबर दोस्तों आपके पास मातर कुछ दिनों का वक्त है form apply करने का एक बात आप समझ लेजे form भरने के लिए last date का इंतिजार नहीं करना है आप अभी से ही form भरने की कोशिश किजिए ताकि आपका application secure हो जाए अब जानते हैं exam कब से शुरू होगा दोस्तों इस notification में exam का date clear नहीं किया गया है लेकिन हाँ इतना जरूर जनकरी दी गई है कि stage 1, stage 2 and stage 3 का exam किस मन्त में होने की संभावना है नाविक, GD, नाविक, DB और यांतरिक की stage 1 का exam नौवंबर में होने की संभावना है तो वही stage 2 का exam जनवरी 2023 में होने की संभावना जता आई गई है और वही stage 3 का exam मई 2023 में होने की संभावना जता आई गई है नोटिफिकेशन में ये भी कहा गया है कि candidate website regular चेक करते रहें ताकि वो update रह सके लेकिन जब exam का date आईगा तो मैं आपको inform कर दूँगा इस channel के थरू अब जानते हैं qualification क्या चाहिए दोस्तों इस notification में 3 तरह की vacancy है और 3 का educational qualification भी अलग-अलग है नाविक general duty के लिए 10 plus 2 पास होना चाहिए साथ में maths और physics का होना compulsory है वहीं नाविक domestic branch को 10 पास होना चाहिए किसी भी recognized board से या अंतरिक के लिए आपका class 10 पास होना चाहिए या फिर diploma in electrical, mechanical, electronics, telecommunication, radio power और 3 या 4 सल का engineering भी होना चाहिए अब जानते हैं age limit क्या है दोस्तों age limit की बात करूँ तो आपकी age minimum 18 वर्स होनी चाहिए और maximum 22 वर्स होनी चाहिए मतलब आपका जन्म 1 माई 2001 से लेकर 30 अप्रैल 2005 के बीच होनी चाहिए कुल मिलाकर कहा जाए तो 18 से 22 वर्स के बीच के student ही इस form को भर सकते हैं ध्यान दिजिए कि ये age limit जेनल काटेगरी के students के लिए है दोस्तों category wise उम्र सिमा में चूट भी मिलती है जैसे SCST को 5 साल की चूट तो वहीं OBC को 3 साल की चूट मिलती है दोस्तों age limit आपको समझ में आ गई होगी मुझे लगता है कि इसमें आपको कहीं कोई confusion नहीं होगा दोस्तों मैं आपको Indian Coast Guard के लिए एक book सजेस्ट करना चाहूँगा ये book SK Publishers की भारतिय तर्ट रक्षक नाविक DB और नाविक GD यांतरिक सेक्शन 1 की है स्रीक्रिशन Publishers की ये book Indian Coast Guard DB और GD के अंतरगत new syllabus और exam pattern पर आधारित है इस book में English, General Knowledge, Numerology, General Science और डिजनिंग की है इस book में सभी topics को example के साथ समझाया गया है question के solution को आसान भाषा में समझाया गया है इसके साथ साथ section 1 के लिए अभ्यास paper set भी है इस book में 37 papers हैं जो की आपके exam के लिए important है दोस्तों इसके साथ साथ Indian Coast Guard section 2 की ये book है ये book भी new syllabus पर आधारित है book में mathematics और physics को cover किया गया है इसके साथ साथ अभ्यास paper set भी है इसमें total 47 papers दिये हुए है book की quality अच्छी है इस book से आप Indian Coast Guard exam के preparation कर सकते हैं ये book आपको bookkisop.com पर उपलब्ध है आप वहाँ से purchase कर सकते हैं link description में है अब जानते हैं cost wise vacancy कितनी है दोस्तों vacancy की बात करूँ तो इसमें total 300 post है नाविक जनरल ड्यूटी में जनरल को 87 EWS को 23, OBC को 48, HD को 32, HD को 35 और इसमें total vacancy है, 225 तो वहीं नाविक डुमेस्टिक ब्राँच में जनरल को 16, EWS को 5, OBC को 10, HD को 6, SC को 3 और इसमें total vacancy है, 40 तो वहीं यांतरिक गाचिकल में जनरल को 5, EWS को 1, OBC को 7, ST को 0 SC को 3, और इसमें total vacancy है, 16 यांतरिक इलेक्रिकल में जेनरल को 3, EWS को 0, OBC को 3, ST को 1, SC को 3 और इसमें total vacancy है 10 तो वहीं यांतरिक electronics में जेनरल को 4, EWS को 0, OBC को 2, ST को 1 और SC को 2 है और इसमें total vacancy है 9 अब जानते हैं application fee कितनी है दोस्तों Indian Coast Guard की application fee जेनरल OBC को 500 रुपए लगेंगे तो वहीं SC, ST से belong करने वाले candidate को fee में छोड़ दी गई है मतलब इन category के student को कोई fee नहीं लगेगा एक बात ध्यान दीजे कि अगर आप एक बार online payment का process पुड़ा कर देते हैं तो उसके बाद आपका fee different नहीं होगा इसलिए बड़ी ध्यान से आपको form भरना है अब जानते हैं selection process क्या है दोस्तों selection process की बात करूँ तो आपका selection all India merit के अधार पर होगा इसमें आपका performance बहतर होना चाहिए मतलब post-wise जो exam होना है जैसे stage 1, 2, 3, 4 में आपका performance अच्छा होना चाहिए अब जानते हैं exam pattern क्या है दोस्तों exam pattern की बात करूँ तो नाविक DB को section 1 का exam देना है तो नाविक GT को section 1 और 2 का exam देना है वहीं यांतरिक Electrical को section 1 और 3 का exam देना है तो यांतरिक Electronics को section 1 और 4 का exam देना है तो वहीं यांतरिक Mechanical को section 1 और 5 का exam देना है इतना तो आपने समझ लिया अब जानते हैं किस section से कितने marks के question आते हैं और किस subject से कितने question पूछे जाते हैं तो section 1 में maximum marks है 60, time है 45 minutes, total number of question है 60 तो अगर हम बात कर लिए subject wise कितने question आते हैं तो math में 20 question, science से 10, English से 15, reasoning से 10 और GK से 5 question पूछे जाते हैं तो वही section 2 में maximum marks है 50, time है 30 minutes, total number of question है 50 math से 25 question पूछे जाते हैं, तो physics से 25 question वही section 3 में maximum marks है 50, time है 30 minutes, total number of question है 50 तो वहीं electrical engineering से 50 question पूछे जाते हैं वही section 4 में maximum marks है 50, time 30 minutes, total number of question जो पूछे जाते हैं वो है 50 इसमें चो subject से question पूछे जाते हैं वो है electronics engineering इसमें 50 question पूछे जाते हैं section 5 में maximum marks 50, time 30 minutes, total number of questions है 50 तो subject mechanical engineering में 50 question पूछे जाते हैं तो दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही, उमिद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी आपको next वीडियो के topic पर चाहिए अब हमें comment कर बता सकते हैं वीडियो को like और channel को subscribe जोड़ कीजे, thank you